नमस्कार, मैं Dr.RajendraPrasad हूँ। मैं एरस लखनऊ मेडिकल कॉलेज में डायरेक्टर मेडिकल एजुकेशन और हेड ऑफ पल्मोनरी मेडिसिन। इसके पहले मैं वल्लभ भाई पटेल चेस्ट इंस्टीट्यूट का निर्देशक और institute of medical sciences Saifai का भी निर्देशक रह चुका हूँ। मैं केजी मेडिकल यूनिवर्सिटी में पल्मोनरी मेडिसिन का बहुत लंबे समय तक हेड ऑफ डिपार्टमेंट रह चुका हूँ। आप सब लोग कोविड के थर्ड वेव के बारे में सुन रहे हैं। थर्ड वेव को अगर रोकना है तो मेरी सलाह है हमें चार चीज़ों का विशेष ध्यान देना होगा। सबसे पहला जो थर्ड वेव को रोक सकती है वो है रैपिड वैक्सीनेशन। जितनी जल्दी हो सके, जितने ज़्यादा लोगों को हम वैक्सीन मुहैया करा पाएंगे, वो हमें थर्ड वेव रोकने में मदद करेगी। दूसरी बात है, वैक्सीन जैसा ही इम्पॉर्टेंट है कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर। हम देख रहे हैं सारे प्रदेश लगभग लगभग खुल गए हैं, जो रिस्ट्रिक्शंस थे वो काफ़ी हद तक हटा लिए गए हैं। तो ऐसे स्टेज पर कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का बड़ा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। मैं बताऊं, बार-बार सबको पता है कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर क्या है। भीड़ से बचें, भीड़ में जाएं तो मास्क जरूर लगाएं, हाथ की साफ सफाई का भी ध्यान दें और अगर बाहर ज़रूरत नहीं हो तो मत निकलें। तो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितना कि वैक्सीन, अगर हम थर्ड वेव को रोकना चाहते हैं। पब्लिक का पार्टिसिपेशन, उनको, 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 उनको अवेयर करना, सारी ज्ञान उनको देना, ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट है कोविड के थर्ड वेव को ना आने के। चौथी चीज जो जरूरत होगी, हमें टेस्ट करना है। उस टेस्ट में हमें जीन सीक्वेंसिंग भी अपनी बढ़ानी है कि कहाँ क्लस्टरिंग हो रही है, कहाँ पर ज़्यादा केसेस हो रहे हैं, क्या कोई नया वेरिएंट, अभी हम डेल्टा प्लस वेरिएंट की बात कर रहे हैं, ऑलरेडी भारतवर्ष में कुछ केसेस रिपोर्ट किए जा चुके हैं बीस, दस, बारह स्टेट्स में। तो हमें इसे बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। और अगर हमें लगता है, सरकार को लगता है कि कहीं पर केसेस बढ़ रहे हैं, वहाँ पर quick restrictions, imposition of curfew, जो भी कहें आप उसे, कर्फ्यू कहें, लॉकडाउन कहें, वो एक वो एक एरिया में हो सकता है, वो एक ज़िले में हो सकता है, वो एक प्रदेश में भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन केसेस कैसे हों, उनका सर्वेलेंस बहुत अच्छी तरह से हो, और जब ज़रूरत हो तो तुरंत रिस्ट्रिक्शन को लगाएं सरकार की तरफ से, क्योंकि सब में बहुत डर समाया हुआ है। हम सेकेंड वेव भी कभी देख चुके हैं। बड़ी खुशी की बात है कि सेकेंड वेव डाउन हो रहा है, लगभग हम अब पचास हज़ार पे आ गए हैं पर रोज़ाना जो संक्रमित हो रहे हैं कोविड से, हज़ार ग्यारह सौ के आसपास रोज़ अभी मर रहे हैं। तो अभी कोविड हमारे में से गया नहीं है, हमको बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है। और जब भी ज़रूरत अगर लगती है तो हमें फिर, क्योंकि पिछले वेव में हमने देखा कि हमारा health सिस्टम पर बहुत लोड आ गया, और ऑब्वियस है, health अगर केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, health सिस्टम ओवरलोडेड हो जाएगा, तो होल health सिस्टम में परेशानी होनी है। आप कितना भी ऑक्सीजन, कितना भी डॉक्टर्स, कितने भी पैरामेडिक्स कर लें, अगर नंबर बहुत बढ़ जाएंगे, जो इन पर प्रेशर बहुत बढ़ जाएगा, तो परेशानी फिर आ सकती है। इसलिए मेरी करबद्ध प्रार्थना है कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को अपनाएं, वैक्सीनेशन बहुत तेज़ी से बढ़ाएं, और अगर जहां केसेज अगर बढ़ते हैं, अगर ऐसा लग रहा है बढ़ते हैं, तो उनमें रिस्ट्रिक्शन लगाने से हिचकिचाएं नहीं। यही सब तरीके हैं जिससे हम थर्ड वेव से डिले कर सकते हैं, बच सकते हैं, और अगर मान लिया आया भी तो उसकी जो परेशानियों को हम कम कर सकते हैं। नमस्कार और धन्यवाद।